Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ class 7 का unit 13 exponent and powers exercise 13.1 question number 1। Video start करने से पहले जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को लाइक करेगा। ओके फ्रेंड, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है find the value of a का है, ए पार्ट है इसका 2 की पावर 6। हमें इसको सॉल्व करना है, हमें इसकी 2 की वैल्यू निकालनी है। 2 को हम 6 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी क्या वैल्यू आएगी। 2 को हम इस तरह से 6 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, 1 2 3 4 5 6, इस तरह हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। 2 टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू आ गई है 64 is the answer. हमारा सेकंड पार्ट है इसका 9 की पावर 3, 9 को हम 3 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, 9 इंटू नाइन इंटू नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, एटी वन into nine, हम यहाँ पर साइड पे मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन वन ज़ा नाइन, एट नाइन ज़ा seventy two, seven twenty nine is our answer. उसके बाद हमारा थर्ड पार्ट आता है 11 की पावर 2, 11 into eleven, eleven into eleven one twenty one, one hundred twenty one is our answer. 11 को हमने 2 टाइम्स मल्टीप्लाई किया, जितनी पावर होगी उतने टाइम्स हमने उसको मल्टीप्लाई करना है नंबर को। यहाँ पर है डी पार्ट 5 की पावर 4, तो यहाँ पर हम कैसे करेंगे, 5 इंटू फाइव इंटू फाइव इंटू फाइव, हम इसको 5 को 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर हम करेंगे, हम इस तरह से भी ब्रेक करके भी इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, 5 into five twenty five, twenty five into twenty five six twenty five, six twenty five is our answer. First part 6 कितने टाइम से हम पहले तो ये देखेंगे, 6 है हमारे पास, 6 जो है हमारा वो बेस नंबर है। हम यहाँ पर 6 को एज ए बेस यहाँ पर लिखेंगे, then हम इसको काउंट करेंगे कि ये कितने टाइम्स है, 1 2 3 4, 6 कितने टाइम्स है, 4 टाइम है। तो हम यहाँ पर ऊपर इसकी पावर क्या लिख देंगे, 4, 6 रेज टू पावर 4, 6 हमारे पास कितने टाइम्स है, 4। ये है हमारा, ये इसकी एक्सपोनेंशियल फॉर्म है, तो उस, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। उसके बाद हमारा सेकंड पार्ट है टी इंटू टी। अब हम देखेंगे हमारे पास जो बेस है वो क्या है, टी है, और टी कितने टाइम्स है, 1 2, 2 टाइम्स है, तो टी की power 2। This is our answer. यहाँ पर हमारा थर्ड पार्ट है इसका बी कितने टाइम्स है, बी हमारे पास बेस वैल्यू है, बी को हम बी पहले बी लिखेंगे, देन हम काउंट करेंगे कितने टाइम्स है, वन टू थ्री फोर, यहाँ पर फोर टाइम है तो बी की power four is the answer. उसके बाद सेकेंड है हमारा, यहाँ पर फाइव कितने टाइम्स है, बेस वैल्यू यहाँ पर हमारी टू है, फाइव, फाइव कितने टाइम है, टू टाइम है, तो फाइव की पावर हम टू लिखेंगे। देन हम यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन डालेंगे और सेवन है, सेवन कितने टाइम्स है, वन टू थ्री, तो यहाँ पर हम सेवन की पावर थ्री लिखेंगे। This is our answer. उसके बाद हमारा यहाँ पर सेम एज इट इज जैसा पहला लास्ट पार्ट था वैसा ही है। टू यहाँ पर है हमारे पास, टू की पावर हम क्या लिखेंगे, टू कितने टाइम्स है, टू टाइम है, टू की पावर टू इन टू हमारे पास एक ए कितने टाइम्स है, ए टू टाइम्स है, तो हम इसकी पावर भी टू लिखेंगे। This is our answer. उसके बाद हमारा इसका सिक्स पार्ट आ, पार्ट आ जाता है। अब हम यहाँ पर देखेंगे ये जो टर्म है हमारे पास कितने टाइम्स है, ए कितने टाइम्स है। यहाँ पर हमारे पास पहले तो हम ये देखेंगे क्या क्या है, ए सी और डी है, ए मल्टीप्लाई सी मल्टीप्लाई डी। तो हम देखेंगे ए कितने टाइम है, one two three, three time है तो ए की power three, C one two three four, C हमारे पास फोर टाइम है तो सी की power four, D, D only one time है तो हम इसके ऊपर कोई पावर नहीं लगाएंगे। ये इसकी जब कोई पावर नहीं लगाते हैं तो इट मीन्स ये वन टाइम ही होता है। This is our answer. तो फ्रेंड इस तरह से मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है, यूजफुल लगी है तो अपने बच्चों के लिए तो प्लीज़ मेरी video like share and subscribe जरूर करेगा। Thank you, thank for watching.